नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका आपके अपने YouTube channel Electronicedu में। तो दोस्तों, पिछली वीडियो में हमने डिस्कस किया था कि diode क्या है और diode की करैक्टरिस्टिक्स हमने reverse bias में स्टडी नहीं करी थी, ठीक है। अब हम वो यहाँ पे स्टडी करेंगे, ठीक है। तो पिछले लेक्चर में मैंने डिस्कस किया था, अ, forward bias, ठीक है, कि diode forward bias में कैसे काम करता है, ठीक है। तो इस केस में हम इस जो वीडियो है इसमें हम reverse bias डिस्कस करेंगे। तो अगर किसी को forward bias का वीडियो देखना है तो उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप वहाँ पे जाके देख सकते हैं। तो चलिए टॉपिक स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो diode तो आपको पता ही है, अगर नहीं पता है तो आप, अ, जो लिंक दिया है डिस्क्रिप्शन में वहाँ से जाके आप देख सकते हैं, ठीक है। तो diode in reverse bias, ठीक है, मैं शॉर्ट ही लिख रहा हूँ, reverse bias, ठीक है। तो मैंने पिछली वीडियो में डिस्कस किया था, आपको बताया था कि जब diode हमारा, अ, forward bias होता है, ठीक है, तो forward bias के केस में क्या होगा, forward bias के केस में diode as a close switch work करेगा, ठीक है, क्लोज स्विच वर्क करेगा। और reverse bias के केस में open switch वर्क करेगा, ठीक है, ठीक है, इतना तो क्लियर होगा सबको, ठीक है। अभी हम यहाँ तक सिंपल है, अभी हम डिस्कस करेंगे आगे कि reverse bias में एक्चुअल में होता क्या है, ठीक है, reverse bias में एक्चुअल में होता क्या है। तो पहले मैं डायग्राम बना लेता हूँ इसका, ठीक है। तो सेम वैसे ही जैसे मैंने पिछला वीडियो में बनाया था, ठीक है। तो यहाँ पे <clears throat> P है, ठीक है, ये P side है, तो P side में मैंने क्या किया, होल्स बना दिए, ठीक है, और कुछ एक इसमें इलेक्ट्रॉन भी हो गए, ठीक है। और ये यहाँ N साइड होगा, ठीक है, मैं अभी depletion layer ड्रॉ कर ही देता हूँ, ठीक है। तो और यहाँ पे ये इलेक्ट्रॉन है, मैंने नेगेटिव चार्ज रख दिया इलेक्ट्रॉन पे, और हो-, कुछ एक होल्स भी हैं, ठीक है, कुछ एक यहाँ पे होल्स भी हैं, ठीक है। यहाँ तक क्लियर है। P टाइप है, ठीक है, P टाइप है और ये N टाइप है, ठीक है। तो P टाइप में होल ज़्यादा होंगे, ठीक है, और N टाइप में, ठीक है, इलेक्ट्रॉन ज़्यादा होंगे, ठीक है। तो अभी दोस्तों ये depletion layer मैं ड्रॉ किया है, ठीक है, the formation of depletion layer, ठीक है, ये हमने पिछला वीडियो में भी डिस्कस किया था, बट आई थिंक अगर आप पहली बार इस वीडियो में आए तो आपको ज़रूर पता होना चाहिए कि एक्चुअल में depletion layer कैसे फॉर्म करता है, ठीक है। तो उसके ऊपर मैं डिस्क आपको बताता हूँ, ठीक है। तो अभी आप एग्जाम्पल लो, ठीक है, अभी depletion layer नहीं है, ठीक है, अभी depletion layer नहीं थी, ठीक है। यहाँ भी इलेक्ट्रॉन है, ठीक है, मतलब इलेक्ट्रॉन मैं ड्रॉ कर देता हूँ, ठीक है, ये भी एन जंक्शन है, ठीक है। <coughs> तो अब क्या होता है कि एक जो हमारे यहाँ पे इलेक्ट्रॉन ज़्यादा है, ठीक है, battery को भी भूल जाना आप लोग, ठीक है, battery को भूल जाना, तभी मैंने अभी ड्रॉ नहीं करी है। यहाँ पे आपके होल ज़्यादा हैं, तो प्रिंसिपल क्या बोलता है हमारा, ठीक है, प्रिंसिपल ये बोलता है कि higher concentration to lower concentration जो है वो मूव करेंगे जो हमारे चार्जेस हैं, ठीक है। तो अगर आपको ये थोड़ा फंडा समझना है ना कि हायर कंसंट्रेशन लोअर कंसंट्रेशन क्यों जाता है, तो ठीक है, इसको मैं ड्रॉ कर देता हूँ। जैसे आप एक, एक एग्जांपल, एक पानी की बाल्टी है, ठीक है, एक पानी की बाल्टी है, ठीक है, यहाँ पे कंसंट्रेशन क्या है पानी की, हाई, ठीक है। अब एग्जाम नीचे, जब नीचे पानी का लेवल पहुँच जाएगा तो लो होगी, ठीक है, तो पानी का लेवल ऊपर से नीचे आएगा, ठीक है। एक मतलब एक एग्जांपल दे रहा हूँ, अगर हम यहाँ से एक वो पाइप लगा देते हैं या कुछ भी इसको, तो higher concentration to lower concentration move करेगा ये। मतलब एक बाल्टी में पानी आपका हाई है, ठीक है, एक आ, इसका मैं बड़ी से आपको समझा ही देता हूँ, आपको चाहे क्लियर हो जाएगा, ठीक है। एक बाल्टी मतलब P side है ना, अब मैं इसको थोड़ा रिलेट करके बताता हूँ यार, मतलब ऐसे ये देखिए, ये समझ लो आप P side है, यहाँ पे होल बहुत ज़्यादा है, ठीक है, बाल्टी मेरी भरी है पानी से, और ये दूसरी बाल्टी है, ठीक है, तो यहाँ पे होल्स क्या है मेरे पास कम है, पानी कम है। <coughs> तो मैं क्या करूँगा, अगर मैंने यहाँ पे पाइप लगा दी, ये बिल्कुल ध्यान से देखना, तो ये चीज़ क्या पानी यहाँ से यहाँ मूव करना स्टार्ट करेगा? बिल्कुल करेगा ना। जब तक यहाँ से लेवल इसका ऊपर चला जाता है, ठीक है, यहाँ से लेवल इसका ऊपर चला जाएगा, मतलब इसके, इसके लेवल से ऊपर चला जाता है, तो यहाँ पे हायर कंसंट्रेशन है, तो हायर कंसंट्रेशन से मूव करेंगे लोअर कंसंट्रेशन पे, ठीक है, ठीक है। जैसे ही कंसंट्रेशन यहाँ पे ज़्यादा हुई, ठीक है, तो वो वापस वही principle higher to low move करना स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो ये एक लॉजिक था जो मैंने आपको समझाया, ठीक है। तो सेम जब ये higher concentration to lower concentration move करना स्टार्ट करेंगे, ठीक है, विदाउट एनी एक्सटर्नल सोर्स, ठीक है, तब क्या होगा, ठीक है, तब क्या होगा वो मैं बताता हूँ आपको, ठीक है। आप एग्जांपल लीजिए कि आपका, आपका यहाँ से क्या इलेक्ट्रॉन है, ठीक है, इलेक्ट्रॉन है, इलेक्ट्रॉन है, इलेक्ट्रॉन है, इलेक्ट्रॉन है, ठीक है, और यहाँ से आपका क्या है, <coughs> यहाँ से आपका मूवमेंट होगा, ठीक है, इलेक्ट्रॉन आपका आगे जाएगा, ठीक है, इलेक्ट्रॉन आपका आगे जाएगा, रिकम्बाइन करेगा, होल आपका जाएगा तो वो भी रिकम्बाइन करेगा, ठीक है। तो यहाँ से जैसे ही वो आगे जाएगा, ठीक है, इलेक्ट्रॉन जा रहा है आगे, ठीक है, तो किसी जो भी इसमें एटम्स होंगे, ठीक है, तो वो कहीं मिलेगा जाके, ठीक है, रिकम्बाइन करेगा, ठीक है। तो जैसे ही रिकम्बाइन करेगा तो वो नेट नेगेटिव चार्ज दे देगा उस बॉडी पे। मतलब एग्जाम्पल क्या है, जैसे आप हाइड्रोजन को रख लो, ठीक है, सिंपल हाइड्रोजन इलेक्ट्रिकल न्यूट्रल है, तो जैसे ही मैं इसको एक इलेक्ट्रॉन दूंगा तो ये इलेक्ट्रॉन क्या होगा, उसमें जो नेगेटिव चार्ज है कुछ माइनर मतलब डिपेंडिंग अपॉन कि कितना चार्ज उसको दे रहा हूँ वो तो बढ़ गया, तो नेट चार्ज क्या होगा उस बॉडी पे, उस एटम पे, ठीक है, या एलिमेंट कंपाउंड जो भी है, ठीक है, तो उस पर नेगेटिव हो जाएगा। तो सेम यहीं पे जैसे इलेक्ट्रॉन यहाँ पे मूव करेगा तो वो, अ, नेगेटिव चार्ज यहाँ पे, ये जो मैंने depletion layer बनाना स्टार्ट करी थी, यहाँ से यहाँ मूव करेगा तो नेगेटिव चार्ज आ जाएगा यहाँ, ठीक है। और पीछे क्या छोड़ेगा वो, पीछे क्या छोड़ेगा, जब हाइड्रोजन है, हाइड्रोजन ने किसी को दे दिया तो इस पर पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा, ठीक है, पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा, तो वो फॉर्मेशन यहाँ पे होगी, ठीक है, वो फॉर्मेशन आपकी यहाँ होगी, ठीक है, वो मैं यहाँ ड्रॉ कर रहा हूँ। अगर किसी को फिर भी समझ नहीं आएगा तो कमेंट सेक्शन में बता देना, मैं फिर से इसका एक अलग से ही वीडियो बना दूंगा कि फॉर्मेशन ऑफ depletion layer कैसा होता है। तो मैं यहाँ पे ड्रॉ कर रहा हूँ, ठीक है, ठीक है, यहाँ पे मैंने बोला नेगेटिव चार्ज आ जाएगा, ठीक है, और यहाँ पे पॉजिटिव, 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 ठीक है, ये आपका depletion layer फॉर्म हो जाएगा, ठीक है, depletion layer बन गया आपका। अब मैंने क्या किया, अब मैंने क्या किया, अब आते हैं, अब depletion layer बना देंगे और इन, क्योंकि यहाँ पे एक पोटेंशियल बन गया, एक पॉजिटिव चार्ज है, नेगेटिव चार्ज है, पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज क्या हो गया, पोटेंशियल डिफरेंस बन गया, ठीक है। और पोटेंशियल डिफरेंस जैसे बन जाएगा, ठीक है, सिलिकॉन के केस में वो पॉइंट सेवन रहता है, ठीक है, और आपका जर्मेनियम के केस में आपका पॉइंट थ्री रहता है, ठीक है। तो अभी मैं सिलिकॉन का केस ले रहा हूँ तो पॉइंट सेवन पोटेंशियल डिफरेंस बन गया ये, ठीक है, पॉइंट सेवन वोल्टेज, ठीक है, जिसे कि ब्रेक ओवर वोल्टेज भी बोलते हैं। मतलब क्या हुआ, मतलब क्या हुआ कि आपका ये, ये एक पानी का पाइप था, ठीक है, ध्यान से देखना, पानी का पाइप था, यहाँ पे मैंने एक बैरियर लगा दिया है। उस बैरियर में, उस बैरियर को तोड़ने के लिए, ठीक है, क्योंकि उस अब बीच में बैरियर है तो उसकी भी कुछ ताकत होगी, ठीक है, तो उस बैरियर को तोड़ने के लिए मेरे को इतना अमाउंट, अगर मैंने दीवार है तोड़ने के लिए कितना हमें कुछ वर्क करना पड़ेगा, ठीक है, कुछ फोर्स लगानी पड़ेगी, तो उस फोर्स की वैल्यू यहाँ के केस में एग्जांपल दे रहा हूँ ये, तो यहाँ के केस में मैं मान लो कि पॉइंट सेवन है, तो सेम यहाँ पे वही केस ले लो आप अंडरस्टैंड करने के लिए, ठीक है। तो मैं इसको अभी मिटा रहा हूँ, ठीक है, आई थिंक आपको समझ आया होगा यहाँ तक। तो इसके आगे मैं चलता हूँ आपका कैसे electrons का फ्लो होता है, ठीक है। In reverse bias P side of the diode is connected to the negative end of battery, ठीक है, और एन इज़ अ पॉजिटिव, ठीक है। तो अब क्या होगा, इसको मैं पॉजिटिव और इसको नेगेटिव लिख देता हूँ। अब क्या होगा दोस्तों हमारा, देखो यहाँ पे नेगेटिव चार्ज है, यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज है, ठीक है।
यहाँ पे पी है, सॉरी होल्स है यहाँ पे, ठीक है। तो होल्स की जो क्या होगा, अभी electrons क्या है, electrons सारी अपोजिट डायरेक्शन में, जो आपके हायर कंसंट्रेशन वाले, ठीक है, जो हायर कंसंट्रेशन जिनकी है वो अपोजिट साइड में मूव करना स्टार्ट करेंगे, ठीक है। इलेक्ट्रॉन यहाँ से रिपेल होंगे, आगे को जाएंगे, ठीक है, और <clears throat> मतलब पॉजिटिव चार्ज की तरफ जाएंगे, अट्रैक्ट होंगे। और जब ये नेगेटिव होल्स हैं, ठीक है, जो होल्स रहेंगे यहाँ से वो आगे इस तरफ को बढ़ना स्टार्ट होंगे। तो सेम यही, ठीक है, अब क्या ये, ये चीज़ बढ़ती जाएगी, depletion layer बढ़ती है क्योंकि रिकम्बाइन करेंगे आपस में, ठीक है, होल्स रिकम्बाइन करेंगे। तो जैसे ही ये आगे मूव करेगा इलेक्ट्रॉन, ठीक है, यहाँ से इलेक्ट्रॉन मूव करेगा आगे, तो ये आगे और नेगेटिव चार्ज ले आएगा, ठीक है, ठीक है, और यहाँ पे पॉजिटिव नेगेटिव ऐसे ऐसे पॉजिटिव पॉजिटिव, ठीक है, तो नेगेटिव पॉजिटिव और फिर से यहाँ पे नेगेटिव चार्ज बनेगा क्योंकि पीछे से वो देता चलेगा, ठीक है। और जैसे जैसे वो आगे रिकम्बिनेशन होता रहेगा, तो मतलब ये हम जैसे कभी आंखों से देखेंगे तो उसको कैच नहीं कर पाएंगे, बट ये समझाने के लिए मैं आपको बता देता हूँ कि अभी यहाँ तक आप समझ लो कि ये रिकम्बाइन हो गए तो depletion layer आपकी ऐसे इस टाइप में कुछ बनेगी, ठीक है, क्योंकि बहुत सारे क्या रिकम्बाइन हुए होंगे, बहुत सारे क्या है आगे बढ़े होंगे, ठीक है। तो reverse bias केस के केस में माइनॉरिटी charge carrier की वजह से करंट फ्लो करता है, ठीक है, ड्यू टू, क्योंकि कुछ ना कुछ तो इलेक्ट्रॉन हमारे पास होंगे, ठीक है, कुछ ना कुछ इलेक्ट्रॉन तो हमारे पास होंगे ही होंगे, ठीक है, सभी का रिकम्बिनेशन नहीं होगा, ठीक है। तो reverse bias के केस में बिल्कुल ही माइक्रो, ठीक है, एम्पियर्स, ठीक है, एग्जैक्ट वैल्यू आई थिंक इतनी होती है माइक्रो एम्पियर के करीब जो कि फ्लो करती है, ठीक है, क्योंकि कोई भी चीज़ आइडल नहीं है आपकी, ठीक है। तो आई थिंक आपको ये चीज़ समझ आई होगी कि जैसे जैसे depletion layer बढ़ती जाएगी, ठीक है, तो क्या होता जाएगा, ठीक है, पोटेंशियल बैरियर ये बढ़ता जाएगा, पोटेंशियल बढ़ता जा रहा है ना, तो जैसे ही पोटेंशियल बैरियर बढ़ता जाएगा तो करंट का फ्लो क्या हो गया, हो जाएगा, बंद हो जाएगा, ठीक है। तो और इसका आगे भी एक केस आएगा, वो हम आगे डिस्कस करेंगे कि reverse bias में diode कैसे एज ए रेगुलेटर कैसे यूज़ करते हैं हम जेनर के केस में, जेनर diode जो होता है, ठीक है, वो भी डिस्कस करेंगे, क्योंकि लॉजिक ये भी बैठता है कि अगर यहाँ पे पाँच वोल्ट है या पॉइंट सेवन या वन पॉइंट टू सेवन कुछ भी वोल्ट दिया है, तो इसका जो वैल्यू होगा बैरियर पोटेंशियल का, वो किसी टाइम पे इससे ज़्यादा होने के चांसेस हो सकते हैं, तो वो भी हम डिस्कस करेंगे आगे। बट यहाँ अब तक के लिए आप यही याद रखिए कि reverse bias के केस में हम क्या केस होता है, और उसको आपको पेपर में आएगा तो आपको ऐसे ड्रॉ करना है, ठीक है। मेरी थोड़ी ड्राइंग अच्छी नहीं है तो इसलिए मैं कोशिश ये करता हूँ कि आपको चीज़ समझ में आए, ठीक है। तो आई थिंक आपको यहाँ तक समझ में आया होगा, मैं थोड़ा सा ब्रीफ कर देता हूँ, ठीक है। reverse bias में हमारा, हमारा क्या था, depletion layer की फॉर्मेशन को समझना था, ठीक है, जो कि मैंने आपको समझा दिया कि हायर कंसंट्रेशन टू इलेक्ट्रॉन जो है higher concentration to lower concentration move करेंगे, ठीक है, कुछ रिकम्बिनेशन होगा उनका, ठीक है, जहाँ से इलेक्ट्रॉन निकलेगा वहाँ पॉजिटिव चार्ज बनते जाएंगे, जहाँ को वो इलेक्ट्रॉन जाएगा, जिसके पास जाएगा वो नेगेटिव चार्ज देता जाएगा, ठीक है। तो ये, ये यहाँ पे एक इमोबाइल साइंस बना देते हैं। एक वर्ड याद रखना, इमोबाइल्स मतलब कि वो मूव नहीं करते हैं। तो ये depletion layer फॉर्म कर देगा। अब depletion layer फॉर्म होगा तो पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज था, तो पॉजिटिव नेगेटिव चार्ज क्या है आपका, एक वोल्टेज बन जाता है वहाँ पे, पोटेंशियल बैरियर, ठीक है। अब उस पोटेंशियल बैरियर को तोड़ने के लिए हमने क्या किया, पीछे नीचे battery लगा दिया, ठीक है, धक्का देना है उसको, तोड़ना है, करंट फ्लो करवाना था। बट reverse bias के केस में क्या होता है, वो depletion layer को और बढ़ाता है, ठीक है, क्योंकि हमने बैटरीज की जो डायरेक्शन है पॉजिटिव नेगेटिव की वो अपोजिट कर दी है टू द forward bias, ठीक है, forward bias से हमने अपोजिट कर दी है। तो आई थिंक और यहाँ तक आपको समझ में आया होगा। किसी को कुछ भी डाउट है या लगता है इस वीडियो को दोबारा भी बनाना है तो हम ज़रूर बनाएंगे, ठीक है। अगर आपको समझ में नहीं आया है बस कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर बताना आपको समझ आया कि नहीं आया।